Hello friends, welcome to LK Academy. I am Akash Mehta. आज हम डिस्कस करेंगे CURRENT AFFAIRS जुलाई फर्स्ट वीक का। Let's start with the first news. हमारी फर्स्ट न्यूज़ है coalition for the disaster resilient infrastructure के ऊपर कि अभी यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव किया है कि coalition for the disaster resilient infrastructure एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन बनाया जाएगा, राइट। सबसे पहले तो हम बात करें कि एक coalition for the disaster resilient infrastructure क्या है। फ्रेंड्स, ये CDRI coalition for the disaster resilient infrastructure वो 2019 के अंदर लॉन्च किया गया था। कहाँ पे? कि United Nations climate action summit की मीटिंग हुई थी न्यूयॉर्क के अंदर। उसी मीटिंग के दौरान ये ग्रुप को अनाउंस किया गया था और ये ग्रुप बनाने का इनिशिएटिव इंडिया के द्वारा लिया गया था। इंडिया ने ये ग्रुप को बनाने का प्रपोजल रखा था कि सीडीआरआई ये ग्रुप के जो भी मेंबर कंट्रीज़ है वो मेंबर कंट्रीज़ यहाँ पे कि किस तरीके से डिजास्टर रेजिलिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर बनाए जाए उसके ऊपर डिस्कशन होते हैं। यहाँ पे एक दूसरे को यहाँ पे financial support, technical support provide किया जाता है और इसका इनिशिएटिव लिया था इंडिया के द्वारा नाइन दो हज़ार उन्नीस के अंदर ये जो यूएन क्लाइमेट एक्शन समिट हुई थी न्यूयॉर्क के अंदर, उसी मीटिंग के दौरान ये इंडिया के द्वारा लिया गया दूसरा मेजर ग्लोबल इनिशिएटिव है। आपको पता होगा फ्रेंड्स, हमने 2015 के अंदर जब पेरिस एग्रीमेंट हुआ था तब उसी मीटिंग के अंदर हमने इंटरनेशनल सोलर अलायंस भी हमने ही प्रपोज किया था ग्लोबल लेवल के ऊपर, और ये coalition for the disaster resilient infrastructure भी हमने ही प्रपोज किया है। ये 2019 के अंदर हमने प्रपोज किया है, राइट। ये एक्चुअली ग्रुप है 31 कंट्रीज़ का, 6 इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस का और 2 प्राइवेट सेक्टर ऑर्गेनाइजेशंस का। अभी 6 इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन कौन कौन से हैं? तो Asian Development Bank, World Bank Group, UN Development Programme UNDP, United Nations Office for the Disaster Risk Reduction, European Union, European Investment Bank, ये 6 इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस, उसके अलावा 31 कंट्रीज और 2 प्राइवेट सेक्टर के ऑर्गेनाइजेशंस हैं, the private sector alliance for the disaster resilient societies and coalition for the climate resilient investment. तो टोटल 31 कंट्रीज, 6 इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस और 2 प्राइवेट सेक्टर ऑर्गेनाइजेशंस का एक ग्रुप है सीडीआरआई, राइट। अभी रिसेंट न्यूज़ के अंदर क्यों है? क्योंकि इस ग्रुप को अभी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन बनाने की बात, बनाने की बात चल रही है। मतलब अभी तक क्या है कि फॉर एग्जांपल इंडिया के अंदर, फॉर एग्जांपल इंडिया के अंदर कोई डिजास्टर रेजिलिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना है तो उसको फंडिंग की रिक्वायरमेंट है, तो अभी तक ये 31 कंट्रीज ही एक दूसरे को फंडिंग प्रोवाइड करती थी, राइट। मतलब ये जो फंडिंग है वो लिमिटेशन, मतलब एक लिमिटेशन क्रिएट हो जाती है कि ये फंडिंग आपको ये पर्टिकुलर 31 मेंबर कंट्रीज में से ही मिलेगी, राइट। लेकिन जैसे ही वो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन बन जाता है तो यहाँ पे आपको फॉर एग्जाम्पल इंडिया के अंदर, अ, सीडीआरआई बनाना है, कोई फॉर एग्जांपल इंडिया के अंदर कोई डिजास्टर रेजिलिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना है और उसको फंडिंग चाहिए, राइट, और यूएस उसका मेंबर नहीं है, इस ग्रुप का मेंबर नहीं है, लेकिन अभी वो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन बनाया दिया गया है इस ग्रुप को, तभी यूएस भी ये इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर फंडिंग कर सकता है, राइट। तो अभी जस्ट रिसेंट न्यूज़ वही है कि अभी coalition for the disaster resilient infrastructure को एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया है, राइट, जो 2019 के अंदर लॉन्च किया गया था इंडियन क्लाइमेट एक्शन समिट के दौरान जो न्यूयॉर्क के अंदर हुई थी, राइट। ये इंडिया का दूसरा ग्लोबल लेवल के एक, एक मेजर इनिशिएटिव है जो हमने 2015 के अंदर सबसे पहले इंटरनेशनल सोलर अलायंस भी फ्रांस के साथ मिलकर लॉन्च किया था, राइट। और उसके अंदर ये सी डी आर ए के अंदर टोटल 31 मेंबर कंट्रीज है, वो आपके लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ओके। हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स स्मॉल सेविंग स्कीम्स के ऊपर। स्मॉल सेविंग स्कीम्स कि recently the government kept interest rate unchange on the small saving schemes including the national saving certificate, public provident fund for the second quarter of the 2022-23 amid the high inflation and rising interest rate. देखो फ्रेंड्स, स्मॉल सेविंग स्कीम्स आपने नाम सुना होगा, तो ये स्मॉल सेविंग स्कीम्स के अंदर कौन-कौन सी स्कीम्स आती है सबसे पहले तो आपको वो देखना पड़ेगा, राइट। तो स्मॉल सेविंग स्कीम को अगर मैं क्लासीफाई करूँ तो इसमें तीन टाइप की स्कीम्स होती है। Postal deposits comprising the saving account, recurring deposit, time deposit of the varying maturities and monthly income scheme. आप पोस्ट ऑफिस के अंदर जितने भी डिपॉजिट्स करते हो, चाहे फिर वो सेविंग अकाउंट हो, रिकरिंग अकाउंट हो, टाइम डिपॉजिट मतलब फिक्स डिपॉजिट हो, या तो फिर मंथली इनकम स्कीम हो, M I S, right, monthly income scheme, तो ये सभी जो पैसा आप इस अकाउंट्स के अंदर डिपॉजिट करते हो वो स्मॉल सेविंग स्कीम्स के अंदर डिपॉजिट करते हो, ऐसा बोला जाता है। सेविंग सर्टिफिकेट की अगर मैं बात करूँ तो नेशनल स्मॉल सेविंग सर्टिफिकेट और किसान विकास पत्र ये भी स्मॉल सेविंग स्कीम का ही पार्ट है। और उसके अलावा थर्ड कैटेगरी है social security scheme. Security scheme मतलब आपको फ्यूचर में ये पैसा आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो Sukanya Samriddhi scheme, public provident fund and the senior citizen saving scheme, तो ये तीन सो, सोशल सिक्योरिटी स्कीम की कैटेगरी के अंदर टोटल तीन कैटेगरी के अंदर टोटल 12 स्मॉल सेविंग स्कीम्स है इंडिया के अंदर। पोस्टल डिपॉजिट, सेविंग सर्टिफिकेट और सोशल सिक्योरिटी स्कीम, ये तीन मेन कैटेगरी है। उसमें टोटल 12 स्मॉल सेविंग स्कीम्स है इंडिया के अंदर, राइट। अभी ये सभी स्मॉल सेविंग स्कीम के इंटरेस्ट रेट अभी अनचेंज रखे गए हैं, उसमें कोई भी बदलाव नहीं किया गया है, ऐसा अभी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा आ, बोला गया है, ओके। तो रिसेंट न्यूज़ के अंदर ये स्मॉल सेविंग स्कीम्स क्यों है, क्योंकि अभी सभी के इंटरेस्ट रेट अभी उसमें कोई भी बदलाव नहीं किया गया है, राइट। हालांकि इंडिया के अंदर इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, रेपो रेट भी बढ़ रहा है, लेकिन इस सभी स्मॉल सेविंग स्कीम्स के इंटरेस्ट रेट के अंदर कोई भी चेंज नहीं किया गया है, ओके। अगर मैं स्मॉल सेविंग स्कीम के अंदर जो पैसा हम डिपॉजिट करते हैं वो कहाँ पे जाता है, तो फ्रेंड्स तो वो नेशनल स्मॉल सेविंग फंड के अंदर जाता है। नेशनल स्मॉल सेविंग फंड के अंदर जो स्मॉल सेविंग स्कीम के अंदर जो मैंने अभी 12 स्कीम्स आपको तीन कैटेगरी में दिखाई, वो सभी स्कीम के अंदर जो भी पैसा डिपॉजिट होता है वो नेशनल स्मॉल सेविंग फंड के अंदर जाता है, राइट।
तो आई थिंक आपको इस न्यूज़ के अंदर समझ में आया होगा। ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है financial services institution bureau. The cabinet appointment committee appointment committee of the cabinet has passed a government resolution to establish the Financial Services Institution Bureau in place of the Bank Board Bureau, right? कि अभी जो बैंक बोर्ड ब्यूरो है उसकी जगह पे financial services institution bureau establish किया जाएगा, right. The new framework was proposed by Department of the Financial Services, Ministry of Finance. ये जो नया फ्रेमवर्क है कि ये बैंक बोर्ड ब्यूरो की जगह financial services institution bureau establish करने का प्रपोजल किसने रखा था? Department of the Financial Services, Ministry of Finance के द्वारा, राइट। अभी इस न्यूज़ को समझने से पहले सबसे पहले तो मैं बात करूँ कि बैंक बोर्ड ब्यूरो क्या था। बैंक बोर्ड ब्यूरो के बाद हम बात करेंगे कि अभी जो नई संस्था एस्टेब्लिश करने जा हम करने जा रहे हैं फाइनेंशियल सर्विसेज इंस्टीट्यूशन ब्यूरो, वो क्या है, फिर हम रिसेंट न्यूज़ को पढ़ते हैं। Okay, bank board bureau, bank board bureau अगर मैं बात करूँ तो फ्रेंड्स वो 2014 के अंदर बैंक बोर्ड ब्यूरो को एस्टेब्लिश करने का रिकमेंडेशन दिया गया था। किसके द्वारा? पीजे नायक की कमेटी जो बैठी थी उसके द्वारा, उस कमेटी के द्वारा ये रिकमेंडेशन दिया था गवर्नमेंट को कि बैंक बोर्ड ब्यूरो इंडिया के अंदर होना चाहिए। फिर 2016 के अंदर बैंक बोर्ड ब्यूरो को एस्टेब्लिश किया गया, राइट। अभी बैंक बोर्ड ब्यूरो को एस्टेब्लिश क्यों किया गया? तो to make the recommendations for the appointment of the whole time directors as well as the non executive chairperson of the public sector banks and the state owned financial institutions. कि जितने भी पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं और जितने भी गवर्नमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं उनके होल टाइम डायरेक्टर और नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरपर्सन को अपॉइंट करने के लिए, उनके नाम को रिकमेंड करने के लिए यहाँ पे बैंक बोर्ड ब्यूरो को एस्टेब्लिश किया गया था 2016 के अंदर। और किसके कहने के ऊपर? तो 2014 के अंदर एक चेयरमैन, मतलब एक कमेटी बैठी थी, विजय नायक कमेटी, उनके रिकमेंडेशन से बैंक बोर्ड ब्यूरो एस्टेब्लिश किया गया था, राइट। और ministry of finance has the financial decision, okay, Ministry of Finance has the final decision making authority on the appointments in consultation with the Prime Minister's office. देखो फ्रेंड्स, फॉर एग्जांपल SBI का चेयरमैन की नियुक्ति करनी है, राइट, तो रिकमेंड कौन करेगा उनका नाम? बैंक बोर्ड ब्यूरो। फिर उनको फाइनल डिसीजन कौन लेगा कि उनको रिकमेंड, उनको चेयरमैन बनाना है कि नहीं बनाना? मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस को। और फिर फाइनली अपॉइंट कौन करता है? तो प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस। देखो फ्रेंड्स, फॉर एग्जांपल SBI के होल टाइम डायरेक्टर की रिक्रूटमेंट करनी है तो उनके नाम, होल टाइम डायरेक्टर का नाम रिकमेंड कौन करेगा? बैंक बोर्ड ब्यूरो। फिर उन, उनके ऊपर फाइनल डिसीजन कौन लेगा? तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस। उसके लिए वो कंसल्ट करेगा प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस के साथ, राइट। तो ये पूरा मैकेनिज्म था जो 2016 के अंदर ये बैंक बोर्ड ब्यूरो एस्टेब्लिश किया गया था। अभी उसको रिप्लेस करके financial services institution bureau establish करने जा रहे हैं। अभी फाइनेंशियल सर्विस इंस्टीट्यूशन ब्यूरो किसके द्वारा प्रपोज किया गया, क्यों प्रपोज किया गया, उसके बारे में बात करते हैं। The Financial Services Institution Bureau will select the chief of the public sector banks and insurance companies, right. अभी देखो, अगर आपने ध्यान से पढ़ा हो तो बैंक बोर्ड ब्यूरो रिकमेंड करती थी just whole time directors of the public sector bank and state owned financial institutions, right. लेकिन यहाँ पे जो फाइनेंशियल सर्विस इंस्टीट्यूशन ब्यूरो है वो सभी चीफ, चीफ मतलब यहाँ पे होल टाइम डायरेक्टर भी आ गए, चेयरमैन भी आ गए, राइट, सीईओ भी आ गए। तो ये chief of the public sector bank को रिकमेंड करेगी और इंश्योरेंस कंपनीज को भी। यहाँ पे पब्लिक सेक्टर बैंक्स और इंश्योरेंस कंपनीज के चीफ को रिकमेंड करने के लिए ये फाइनेंशियल सर्विस इंस्टीट्यूशन ब्यूरो बनाया गया है, right. The Financial Service Institution Bureau will have the clear mandate to issue the guidelines and select the general managers and directors of the state-run non-life insurance, general insurance and financial institutions, right? तो यहाँ पे नॉन लाइफ इंश्योरेंस जो कंपनी है, जनरल इंश्योरेंस कंपनी है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस है, उसके अलावा जो पब्लिक सेक्टर बैंक्स है उनके जनरल मैनेजर्स को, उनको, उनके डायरेक्टर्स को, उनके चीफ्स को सिलेक्ट करने के लिए, रिकमेंड करने के लिए यहाँ पे एक क्लियर गाइडलाइन ये फाइनेंशियल सर्विस इंस्टीट्यूशन ब्यूरो के द्वारा मैंडेट की जाएगी, right. Financial Service Institution Bureau will be the single entity for making the recommendations for the appointment of the whole time director and non-executive chairman in public sector banks and financial institutions, right. तो यहाँ पे सभी चीफ को भी देखो, जो ये काम, ये सेम काम बैंक बोर्ड ब्यूरो करता था, राइट, लेकिन यहाँ पे सभी चीफ को भी वो रिकमेंड कर सकता है और उसके अलावा इंश्योरेंस कंपनी के चीफ को भी वो रिकमेंड कर सकता है, राइट। अभी ये फाइनेंस सर्विस इंस्टीट्यूशन ब्यूरो के फर्स्ट चेयरमैन कौन बनेंगे? तो appointment committee of the cabinet ने अप्रूव किया है appointment of the Bhanu Pratap Sharma as a initial chairperson of the finance service institution bureau for the 2 years, right. वो पहले बैंक बोर्ड ब्यूरो के भी चेयरमैन थे और अभी ये फाइनेंस सर्विस इंस्टीट्यूशन ब्यूरो के फर्स्ट चेयरपर्सन बनेंगे, राइट। अगर मैं बात करूँ फ्रेंड्स कि पब्लिक सेक्टर बैंक्स क्या होता है, कि it is a bank in which the government holds a major portion of the shares. ये ऐसी बैंक्स होती है कि जहाँ पे गवर्नमेंट का पोर्शन शेयर होल्डिंग ज़्यादा होती है। Example, State Bank of the India is a public sector bank. The government holding in this bank is around 60%। SBI के अंदर गवर्नमेंट का होल्डिंग कितना है? 60%, राइट। तो वो पब्लिक सेक्टर बैंक है, राइट। फिर अगर मैं फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की बात करूँ, a financial institution is an umbrella term for the company dealing with the financial and the monetary transactions including the loans, deposits, investment. ये जो भी कंपनी लोन करवाती है, डिपॉजिट एक्सेप्ट करती है और इन्वेस्टमेंट एक्सेप्ट करती है, वो सभी कंपनी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन कहलाई जाती है, राइट। और ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की अगर मैं बात करूँ तो total all India financial institutions India के अंदर पाँच है फ्रेंड्स। एक तो national bank for financing infrastructure and development, export import bank of India, national bank for the agriculture and rural development, national housing bank और small industries development bank of India. देखो फ्रेंड्स, अगर मैं फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस की बात करूँ तो ऐसी कोई भी कंपनी के जो लोन देती है, डिपॉजिट एक्सेप्ट करती है और इन्वेस्टमेंट एक्सेप्ट करती है, वो सभी इंस्टीट्यूशन को फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन बोला जाता है। लेकिन ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की बात करूँ तो टोटल पाँच ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हैं इंडिया के अंदर। जो फॉर एग्जांपल अभी देखो, ये ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस एक ऐसी इंस्टीट्यूशंस है कि जहाँ पे कोई कस्टमर डायरेक्टली उसके साथ इंटरेक्शन नहीं करता। फॉर एग्जांपल गवर्नमेंट ने इस साल के बजट में बोल दिया कि इस साल हमको एमएसएमई को डेवलप करना है, मतलब एमएसएमई को किस तरीके से डेवलप करना है, तो उनको ज़्यादा पैसे प्रोवाइड करके, अभी उनको ज़्यादा पैसे प्रोवाइड करना है मतलब उनको जो लोन दी जाएगी वो सस्ते दर के ऊपर दी जाएगी, तो मतलब ज़्यादा लोग लोन लेंगे तो बैंकों के पास तो ज़्यादा पैसा होना चाहिए। तो यहाँ पे एमएसएमई को सपोर्ट करने के लिए बैंक्स को ज़्यादा पैसा कौन देता है, तो small industries development bank of India. तो एमएसएमई को सपोर्ट करने के लिए ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन कौन सी है, SIDBI, small industries development bank of India. Home housing sector को सपोर्ट करने के लिए बैंक को कौन सपोर्ट करता है, नेशनल हाउसिंग बैंक। फिर रूरल डेवलपमेंट के लिए बैंक को कौन सपोर्ट करता है, national bank for the agriculture and rural development. फिर अगर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए बैंकों को कौन सपोर्ट करता है, national bank for the financing infrastructure and development. और एक्सपोर्ट इंपोर्ट के लिए बैंकों को कौन सपोर्ट करता है, एग्जिम बैंक। तो यहाँ पे पांच अलग अलग सेक्टर को सपोर्ट करने के लिए यहाँ पे ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस पांच बनाई गई है, वो डिफरेंट है और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन डिफरेंट है, ओके। और पब्लिक सेक्टर बैंक जहाँ पे पब्लिक गवर्नमेंट का होल्डिंग ज़्यादा हो, राइट। तो ये पूरा न्यूज़ आई थिंक आपको समझ में आया होगा कि बैंक बोर्ड ब्यूरो की जगह अभी फाइनेंशियल सर्विसेज इंस्टीट्यूशन ब्यूरो बनाए जाने वाले हैं, जो पहले bank board bureau just whole time directors और नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन को ही सिलेक्ट करती थी और रिकमेंड करती थी, वो अभी सभी चीफ को और उसके अलावा इंश्योरेंस कंपनी के चीफ को भी यहाँ पे वो सिलेक्ट रिकमेंड करेगी, राइट, ओके। ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि पोएम प्लेटफॉर्म के ऊपर, राइट। तो recently ISRO achieved feat of successfully launching the PSLV orbital experimental module और पोएम। पोएम पोएम का फुल फॉर्म क्या है, PSLV orbital experimental module. PSLV orbital experimental experimental module वो पोएम का फुल फॉर्म है, राइट। ये अभी पोएम प्लेटफॉर्म किसके द्वारा लॉन्च किया गया है, इसरो के द्वारा, राइट। अभी ये पोएम प्लेटफॉर्म क्या है उसके बारे में बात करता हूँ, राइट।
देखो फ्रेंड्स, जो सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल होता है, अगर हम उसको बोले कि रॉकेट, राइट, रॉकेट का मेजर पोर्शन है ना वो फ्यूल को कैरी करता है, उसके अंदर फ्यूल होता है, राइट, क्योंकि उसको इतना बड़ा डिस्टेंस कवर करना होता है तो उसका जो मेजर पोर्शन है उसके अंदर फ्यूल होता है, राइट। और ये फ्यूल को तीन पार्ट के अंदर डिवाइड किया गया होता है। आपने सुना होगा three stage rocket, four stage rocket, right. तो ये फ्यूल को तीन या चार पार्ट्स के अंदर डिवाइड किया गया होता है, राइट। अगर मैं यहाँ पे थ्री स्टेज रॉकेट की बात करूँ तो थ्री स्टेज रॉकेट के अंदर क्या होता है फ्रेंड्स कि ये जो फ्यूल का जो पूरा टैंक है उसको तीन पार्ट्स के अंदर डिवाइड किए गए होता है, राइट। अभी जैसे ही रॉकेट लॉन्च होता है, राइट, वो थोड़ा डिस्टेंस कवर करेगा। फॉर एग्जांपल उसको ये पार्ट में जो फ्यूल है वो पूरा ख़त्म हो गया है, राइट, पूरे टैंक के अंदर अभी फ्यूल पड़ा था, राइट, लेकिन हमने उसको तीन पार्ट में डिवाइड किया है और जैसे ही उसने कुछ डिस्टेंस कवर किया उसका ये पार्ट वाला फ्यूल ख़त्म हो गया। तो आपने मूवीज़ वगैरह के अंदर देखा होगा कि कुछ डिस्टेंस के बाद रॉकेट में से कुछ पार्ट डिसमेंटल होते हैं। तो जैसे ही ये फ्यूल ख़त्म हो जाएगा कि रॉकेट का ये वाला पार्ट कोई भी काम का नहीं है, राइट, तो हम रॉकेट क्या करेगा, उसका ये जो खाली पार्ट है वो डिसमेंटल हो जाएगा और वो ओशन में गिर जाएगा, राइट। फिर थोड़ा और डिस्टेंस कवर करने के बाद ये वाला पार्ट के अंदर जो फ्यूल था वो भी ख़त्म हो गया, तो उसका भी अभी कोई ज़रूरत नहीं है, राइट। तो ये भी, ये पार्ट डिसमेंटल होके कहाँ पे गिर जाएगा, ओशन के अंदर, राइट। फिर थोड़ा और डिस्टेंस कवर करने के बाद जो ये पार्ट के अंदर जो फ्यूल था वो ख़त्म हो गया है, लेकिन अभी रॉकेट एक ऐसी सिचुएशन में पहुंच गया है कि वो एटमॉस्फेयर के बाहर चला गया है, राइट। तो यहाँ पे ये पार्ट डिसमेंटल होके ओशन के अंदर या फिर अर्थ के सरफेस के ऊपर नहीं गिरेगा, वो क्या होगा कि वो ऑर्बिट के आसपास ही घूमने लगेगा, ऑर्बिट के अंदर घूमने लगेगा, राइट। और रॉकेट का ये जो पार्ट है कि जो एक जिसमें फ्यूल था, राइट, वो कोई भी काम का नहीं रहता, राइट, वो एक स्पेस डेब्रिस की तरह ऑर्बिट के अंदर घूमता रहता है, वो कोई भी काम का नहीं रहता है, राइट। तो इसरो ने क्या अभी एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है कि जो ये जो फाइनल स्टेज है रॉकेट का, उसका जो ये पार्ट जो डिसमेंटल होके स्पेस के अंदर ऑर्बिट के अंदर एज अ डेब्रिस घूमता रहता है, अगर हम उसके अंदर कोई टेक्नोलॉजी फिट कर ले कि वो कुछ ना कुछ एक्सपेरिमेंट करता रहे तो ये स्पेस डेब्रिस ना बन के कोई काम में आ सकता है, राइट। तो इसरो ने यही एक प्लेटफॉर्म, पोयम प्लेटफॉर्म, उसका P S L V orbital experimental module, POEM platform एक सैटेलाइट के माध्यम से, एक सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल के माध्यम से स्पेस में भेजा है। अभी हम इसके बारे में बात करते हैं। इसरो ने P S L V C fifty three एक सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है, polar satellite launch vehicle P S L V C fifty three, उसको अभी सिंगापुर से लॉन्च किया है, सिंगापुर से लॉन्च किया है। और ये P S L V C fifty three के अंदर सिंगापुर के तीन सैटेलाइट्स थे और उसके अलावा इंडिया के भी दो सैटेलाइट्स थे जो प्राइवेट कंपनीज के द्वारा बनाए गए हैं। और उसके अलावा ये पोएम प्लेटफॉर्म, ये टोटल छः चीज़ें वो P S L V C fifty three लेके यहाँ पे अभी सिंगापुर से उसको लॉन्च किया गया है, राइट। अभी ये P S L V C fifty three वो फोर स्टेज रॉकेट है, फोर स्टेज रॉकेट है और यहाँ पे उसका जो फोर्थ स्टेज है, राइट, जो फोर्थ स्टेज डिसमेंटल होके जो ऑर्बिट के अंदर घूमने वाला था, उस फोर्थ स्टेज के अंदर इसरो ने एक ये पोएम प्लेटफॉर्म फिट किया है, एक टेक्नोलॉजी फिट की है कि जो कंटिन्यूसली एक्सपेरिमेंट करता रहे, राइट। वहाँ पे एक navigation guidance and control system भी फिट किया गया है फॉर द एटीट्यूड स्टेबिलाईजेशन के लिए, राइट। तो मतलब कुछ टेक्नोलॉजी यहाँ पे फिट की गई है इसरो के द्वारा कि वो कंटिन्यूसली यहाँ पे एक्सपेरिमेंट करता रहे, वो स्पेस डेब्रिस की तरह ना घूमे, तो इसके लिए उसको बोला गया है पोएम प्लेटफॉर्म, राइट। कौन से रॉकेट के माध्यम से उन्होंने लॉन्च किया है? P S L V C fifty three. वो कहाँ से लॉन्च किया है? सिंगापुर से, राइट। टोटल उसमें तीन सिंगापुर सैटेलाइट्स है और उसमें उसके अलावा दो इंडियन स्टार्टअप के भी सैटेलाइट्स है और ये ये पोएम प्लेटफॉर्म है, राइट। टोटल वो C fifty three four stage rocket है, उसे फोर्थ स्टेज का यहाँ पे यूज़ किया गया है ये पोएम प्लेटफॉर्म के लिए, बराबर ना। यहाँ पे मैं जो बात कर रहा हूँ ना, जो दो इंडियन स्टार्टअप्स के द्वारा सैटेलाइट्स भेजे गए हैं, एक तो है दिगंतरा और एक है ध्रुव स्पेस। पहली बार इंडिया ने, इंडिया की कोई स्टार्टअप्स ने, कोई प्राइवेट कंपनी ने सैटेलाइट बना के यहाँ पे स्पेस में भेजा है। पहली बार कोई प्राइवेट कंपनी के द्वारा सैटेलाइट बना के स्पेस में भेजा गया है, ये दिगंतरा और ध्रुव स्पेस जो दो प्राइवेट कंपनीज हैं। अभी 2021 के अंदर ही इसरो के द्वारा ही एक संस्था बनाई गई थी, in space, India space authorisation centre, कि जो प्राइवेट कंपनीज को ऑथोराइज करती है कि हाँ उनकी ये सैटेलाइट स्पेस में लॉन्च होने चाहिए। तो इन स्पेस के द्वारा ऑथोराइज किए गए दो सैटेलाइट जो दिगंतरा और ध्रुव स्पेस के द्वारा बनाए गए हैं, उनको अभी इस रॉकेट के माध्यम से स्पेस में भेजा गया है, राइट। और उसके अलावा एक दूसरी संस्था भी इसरो के द्वारा बनाई गई है, न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड, कि इंडिया ने यहाँ पे सिंगापुर के साथ पार्टनरशिप करके सिंगापुर से सैटेलाइट्स को लॉन्च किया है। उसके अलावा सिंगापुर के सैटेलाइट को भी इस रॉकेट के माध्यम से लॉन्च किया है। ये जो इंटरनेशनली कोलाबोरेशन कौन करती है, तो new space India limited. New space India limited को इसरो का कॉमर्शियल आर्म बोला जाता है, राइट। तो इन स्पेस और न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड के बारे में आपको पता होना चाहिए। कौन सी दो पहले प्राइवेट कंपनी है जिसने सैटेलाइट्स को लॉन्च किया है अभी, राइट। और ये जो पोयम प्लेटफॉर्म है कौन से व्हीकल के द्वारा अभी लॉन्च किया गया, फोर स्टेज रॉकेट है, राइट। और आपको आई थिंक इस पूरे न्यूज़ के अंदर अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है कि अभी recently foreign contribution regulation act F C R A, foreign contribution regulation act के अंदर कुछ अमेंडमेंट्स किए गए हैं, राइट। अभी ये फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट की अगर मैं बात करूँ कि फॉरेन से जितना भी पैसा आता है, चाहे फिर वो डोनेशन हो चाहे फिर वो रेमिटेंस हो, वो कौन से एक्ट के अंडर में रेगुलेट होता है, foreign contribution regulation act F C R A के अंडर में, राइट। तो उसके अंदर अभी कुछ अमेंडमेंट्स किए गए हैं, उसके बारे में बात करते हैं, बराबर, कि क्या क्या चेंजेस किए गए हैं कि it allows Indians to receive up to ten lakh annually from their relatives abroad under the F C R A. The limit earlier was rupees one lakh. कि अभी तक अगर कोई इंडियन सिटीज़न अपनी जो फॉरेन रिलेटिव्स है उसके पास से जो रेमिटेंस के स्वरूप में कितना पैसा रिसीव कर सकता था, मैक्सिमम एक लाख रुपया, राइट। अभी वो टेन लाख रुपीस रिसीव कर पाएगा, right. If the amount exceed, अगर अमाउंट दस लाख से ज़्यादा होगा तो individuals will now have ninety days to inform the government instead of the thirty days earlier. Okay, कि चेंजेस क्या किए गए हैं कि एक इंडिविजुअल पर्सन जो पहले एक इंडियन सिटीज़न अपने जो फॉरेन रिलेटिव्स है उसके पास से रेमिटेंस के स्वरूप में कितना पैसा रिसीव कर सकता था, एक लाख रुपया। अभी वो कितना रिसीव कर पाएगा, टेन लाख रुपीज़। और अगर उसको ज़्यादा रिसीव करना है तो उसको गवर्नमेंट को इन्फॉर्म करना पड़ता था पहले तीस दिन के अंदर, लेकिन अभी उसके पास नाइन्टी डेज है। तो एक ये अमेंडमेंट किया गया है। सेकेंड अमेंडमेंट क्या है कि it has given individuals and organisations और N G Os forty five days for the application of the obtain the registration और prior permission under the F C R A to receive the funds. अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन को, अगर कोई इंडिविजुअल को और अगर कोई एन जी ओ को फंड रिसीव करना है, राइट, तो एप्लीकेशन देनी पड़ती थी F C R A act के अंडर में। पहले तीस दिन पहले, पहले तीस दिन पहले एप्लीकेशन देनी पड़ती थी, अभी वो फोर्टी फाइव डेज के पहले एप्लीकेशन देगा फिर भी चलेगा, राइट। तीसरा अमेंडमेंट क्या किया गया है कि organisations receiving the foreign funds will not be able to use more than twenty percent of the such funds for the administrative purposes, right. जो पहले लिमिट क्या थी फिफ्टी परसेंट की, कि देखो दो हज़ार बीस से पहले क्या था कि जो भी फॉरेन फंड आता है उसमें से आप मैक्सिमम फिफ्टी परसेंट का यूज़ कर सकते हो एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पसेस के लिए। फॉर एग्जांपल एक एनजीओ है कि जो एक हॉस्पिटल चलाता है, तो हॉस्पिटल के अंदर एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पज़ के लिए क्या क्या एक्सपेंडिचर हो सकते हैं कि वहाँ पे कोई जो दर्दी के लिए बेड हो, डॉक्टर्स को सैलरी देना, राइट, वगैरह, ये एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पज़ के लिए जो फॉरेन फंड उसको आया है उस पर्टिकुलर एनजीओ को, वो उसमें से 50% यूज़ कर सकता था, लेकिन अभी ये एफ सी आर ए एक्ट के अंदर में 20% लिमिट रख दी गई कि फॉरेन फंड का आपको मैक्सिमम यूज़ नहीं करना है अपनी एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पज़ के लिए, राइट। और एक लास्ट अमेंडमेंट क्या किया गया है कि made the 5 more offences under the F C R A compoundable offences, making 12 instead of directly prosecuting the organizations और individuals, right. Earlier only 7 offences under the F C R A are compoundable. Compoundable offences क्या होती है फ्रेंड्स कि जो माफ़ी योग्य होते हैं, कि मतलब वहाँ पे कुछ नेगोशिएशंस करके, कुछ, अ, सेटलमेंट करके यहाँ पे, अ, चीज़ों को सेटल किया जाता है, राइट। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि आपने ये ऑफेंस कर दिया तो आपको इम्प्रिजनमेंट मिलेगी, आपको कुछ बहुत बड़ी सज़ा मिलेगी, क्योंकि, क्योंकि ये ऐसे ऑफेंसेस होते हैं कि जो नेगोशिएशन करके उसका कंपेंसेशन किया जा सकता है, राइट। तो पहले एफ सी आर ए के अंदर में 7 ही ऐसे ऑफेंसेस थे, लेकिन अभी उसको बढ़ा के 12 ऑफेंसेस कंपाउंडेबल ऑफेंसेस बनाए गए हैं। मतलब ये ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को प्रमोट कर रहा है, राइट। ओके, अगर मैं एफ सी आर ए एक्ट की बात करूँ तो फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट वो 1976 के अंदर बनाया गया था, बराबर। एफ सी आर ए एक्ट को बनाने का मेन पर्पस था to regulate the foreign donations. Foreign donations जो आते हैं उनको रेगुलेट करने के लिए। It requires every person और NGO wishing to receive the foreign donations to be registered under the act. अगर कोई भी एनजीओ या फिर कोई भी पर्सन वो फॉरेन डोनेशन को रिसीव करता है तो उसको इस एक्ट के अंदर में रजिस्टर करना पड़ेगा। To open a bank account for the receipt of the foreign funds and to utilize those funds only for the purpose for which they have been received and as stipulated in the act. यहाँ पे इस एक्ट के अंडर में जो भी पर्सन या फिर जो भी एनजीओ वो फॉरेन, अ, डोनेशन को रिसीव करता है उसको इस एक्ट के अंदर में रजिस्टर करना पड़ेगा, अ, इस एक्ट के अंदर में अकाउंट खुलवाना पड़ेगा, बैंक अकाउंट, और, अ, फॉरेन फंड्स की जितनी भी फॉरेन फंड्स वो रिसीव करता है उसकी रिसिप्ट उसको देनी पड़ेगी, और उसको उस फॉरेन फंड को जो पर्पज़ से उसने लिया है उसी पर्पज़ के पीछे उसने यूज़ किया है कि नहीं वो भी दिखाना पड़ता है, राइट। तो 1976 के अंदर वो लॉन्च किया गया था एफ सी आर ए एक्ट। 2010 के अंदर एक बार वो अमेंड हुआ और 2020 के अंदर भी दूसरी बार उसमें अमेंडमेंट किए गए थे, और अब ये 2022 के अंदर एक तीसरी बार अमेंडमेंट किया गया है उसके अंदर, राइट। ओके, तो आई थिंक आपको इस न्यूज़ के अंदर समझ में आया होगा। ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि financial direct assistance to the apprentice through the direct benefit transfer, direct benefit transfer इसके ऊपर है कि recently Ministry of Skill Development and Entrepreneurship MSD announce that the National Apprenticeship Promotion Plan would become a component of the direct benefit transfer scheme, providing all apprentices with the direct government benefits. सबसे पहले तो इस न्यूज़ को समझने से पहले नेशनल अप्रेंटिसशिप प्रमोशन प्लान के बारे में समझते हैं कि ये स्कीम क्या है। नेशनल अप्रेंटिसशिप प्रमोशन प्लान ये एक्चुअली स्कीम 2016 के अंदर लॉन्च की गई थी to promote the apprenticeship training nation wide and provide the financial support to the organisations that offer the apprenticeships. देखो फ्रेंड्स कि 2016 से पहले कोई पर्टिकुलर कंपनी अप्रेंटिस को हायर नहीं करती थी, बिकॉज अप्रेंटिस मतलब अप्रेंटिसशिप मतलब एक टेम्पररी जॉब, जहाँ पे पर्टिकुलर पर्सन एक ट्रेनिंग लेता है, उसको स्टाइफंड मिलता है, उसके बदले में एक दो साल की ट्रेनिंग के बाद फिर उसको निकाला जाता है। तो यहाँ पे जो कंपनी लॉन्ग टर्म गोल के लिए सोचती है वो कंपनी उन लोगों को हायर नहीं करती थी, बिकॉज दो साल की ट्रेनिंग के बाद फिर उनको अगर रिलीज़ ही करना है तो फिर उनके पीछे हम क्यों पैसे खर्च करें, राइट। तो गवर्नमेंट ने अप्रेंटिसशिप को इंकरेज करने के लिए ऐसा बोला कि भाई आप लोग अप्रेंटिस को रिक्रूट कीजिए, आप उनको जो सैलरी देते हो ना उसमें से कुछ परसेंट आपको देना है और बाकी के परसेंट हम देंगे। तो यहाँ पे इस तरीके से गवर्नमेंट ने अप्रेंटिसशिप को इंकरेज किया और ये इसके लिए एक स्कीम लॉन्च की गई 2016 के अंदर, national apprenticeship promotion plan, right. तो यहाँ पे, यहाँ पे इस स्कीम के अंडर में जितने भी अप्रेंटिस को सिलेक्ट किया जाता है पर्टिकुलर कंपनी के द्वारा, उन अप्रेंटिस को जो स्टाइफंड मिलता है ना, उसमें उस स्टाइफंड में 75% सैलरी वो, वो कंपनी देती है, 75% सैलरी वो कंपनी देती है और बाकी का 25% सैलरी कौन देता है? गवर्नमेंट, राइट। लेकिन ये 25% सैलरी में से वो मैक्सिमम कब कितना, कितना अमाउंट तक देगा? पंद्रह सौ rupees per month. 25% salary देता है, लेकिन मैक्सिमम कितना देता है गवर्नमेंट? पंद्रह सौ रुपीज़ पर मंथ, राइट। तो यहाँ पे इस नेशनल अप्रेंटिसशिप प्रमोशन प्लान के अंडर में जितने भी अप्रेंटिस को जॉब मिली है, उन अप्रेंटिस को अभी तक क्या है कि उनके अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र हो जाता था, राइट। उनके अकाउंट में या तो फिर चेक के माध्यम से उनको पैसा दिया जाता या तो फिर कैश के माध्यम से दिया जाता था। लेकिन गवर्नमेंट ने बोला है कि ये जो हमारा 25% जो पोर्शन है, 75% तो अकाउंट में ही पर्टिकुलर कंपनी ने जो अकाउंट में अपना सैलरी अकाउंट खुलवाया होगा, या तो फिर क्या कैश के माध्यम से या तो फिर चेक के माध्यम से, वो कंपनी का 75% तो वही उसी तरीके से आएगा। लेकिन जो गवर्नमेंट का 25% जो पोर्शन है जो गवर्नमेंट देती है अप्रेंटिस को, राइट, वो 25% जो पोर्शन है सैलरी का वो कौन से अकाउंट में जमा होगा? जनधन अकाउंट के अंदर। क्योंकि ये जो 25% जो सैलरी होगा गवर्नमेंट के द्वारा जो दिया जाता है अप्रेंटिस को, वो डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र स्कीम के अंदर अभी इंक्लूड किया गया है। अभी direct benefit transfer, transfer scheme का अगर आपको बेनिफिट लेना है तो आपके पास दो चीज़ें होनी चाहिए, एक तो जनधन अकाउंट होना चाहिए, एक तो जनधन अकाउंट होना चाहिए और एक वो जनधन अकाउंट आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए। अगर ये दो चीज़ें आपने करवाई है तभी आपका account direct benefit transfer scheme के अंडर में एनरोल होगा और वो पैसा गवर्नमेंट का जो भी स्कीम, गवर्नमेंट जो भी स्कीम सब्सिडीज़ वगैरह जो प्रोवाइड करता है वो डायरेक्ट, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के माध्यम से जनधन अकाउंट के अंदर करवाता है, राइट। तो यहाँ पे गवर्नमेंट ने क्या बोला है कि ये जो हमारा 25% जो पोर्शन है जो हम प्रोवाइड करते हैं अप्रेंटिस को इस स्कीम के अंडर में, वो अभी डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र स्कीम के अंडर में, अ, हम, अ, क्रेडिट, क्रेडिट करेंगे उसको। और इसके लिए हर एक अप्रेंटिस को क्या करना पड़ेगा, जनधन अकाउंट खुलवाना पड़ेगा और उसको फिर आधार कार्ड से लिंक करना पड़ेगा, राइट। तो ये रिसेंट न्यूज़ है, ओके। तो नेशनल अप्रेंटिसशिप प्रमोशन प्लान वो कौन से मिनिस्ट्री के द्वारा लॉन्च की गई थी? Ministry of skill development and entrepreneurship के द्वारा। अभी उसको डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर स्कीम के साथ, अ, इंटीग्रेट किया गया है, राइट। और ये नेशनल अप्रेंटिसशिप प्रमोशन प्लान 2016 के अंदर लॉन्च किया गया था, जहाँ पे 75% जो स्टाइफन होता है अप्रेंटिस को इस स्कीम के अंडर में वो पर्टिकुलर कंपनी देती है और 25% और मैक्सिमम 1500 रुपीज़ पर मंथ वो गवर्नमेंट देती है। ये जो गवर्नमेंट का जो पैसा है वो अभी डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर स्कीम के अंडर में जनधन अकाउंट के अंदर जमा होगा, राइट। टोटल इस स्कीम के अंडर में 12 लाख अप्रेंटिस अभी तक ये स्कीम के अंडर में एनरोल हो चुके हैं, राइट। 12 लाख अप्रेंटिस अभी इस, अभी तक इस स्कीम के अंडर, अ, एनरोल हो चुके हैं, right. Okay, direct benefit transfer के बारे में बात करूँ तो direct benefit transfer scheme government के द्वारा फर्स्ट जनवरी 2013 को लॉन्च की गई थी with the main aim of improving the government's delivery system and redesigning the current procedure in welfare schemes by making the flow of the funds and information faster, secure and reduce the number of the frauds, right. तो यहाँ पे जो गवर्नमेंट पहले जो स्कीम्स के, अ, अलग-अलग मैकेनिज्म से वो स्कीम का पैसा लोगों तक पहुँचाती थी, वहाँ पे बहुत सारे फ्रॉड्स वगैरह देखने को मिलते थे और स्कीम्स का पैसा जल्दी जो लोगों के पास नहीं पहुँचते थे, राइट। तो उसी को दूर करने के लिए direct benefit transfer scheme government के द्वारा फर्स्ट जनवरी 2013 के अंदर लॉन्च की गई, राइट। तो यहाँ पे आपको एक जस्ट जनधन अकाउंट खुलवाना पड़ता है, उसको आधार कार्ड से लिंक करवाना पड़ता है, राइट। ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है friends, international day of the cooperatives. Recently hundred international day of the cooperative को ऑब्जर्व किया गया, राइट। हंड्रेड इंटरनेशनल डे इसलिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है क्योंकि ये hundred international day of the cooperatives था, right. India celebrated the day under the theme building a self reliant India and a better world through the cooperatives. India ने इस दिन को कौन सी थीम के ऊपर सेलिब्रेट किया? Building a self reliant India and a better world through the cooperatives, right. अगर मैं international day of the cooperatives की हिस्ट्री की बात करूँ कि इस दिन को इंटरनेशनल लेवल के ऊपर क्यों सेलिब्रेट किया जाता है international day of the cooperatives को, to raise the awareness of the cooperatives and further the values of the movement.
कौन कौन सी movement? International solidarity, economic efficiency, equality और ग्लोबल पीस। ये पांच चीज़ों को कोऑपरेटिव माध्यम से ही खड़ा किया जा सकता है, राइट। कोऑपरेटिव का मतलब सहकार, एक दूसरे के सहकार से जो चीज़ हो सकती है ना वो कभी भी अकेले से नहीं हो सकती फ्रेंड्स। तो यहाँ पे कोऑपरेटिज्म की भावना सभी में क्रिएट हो, इसके लिए इस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है ग्लोबल लेवल के ऊपर। अगर मैं ग्लोबल लेवल की थीम की बात करूँ तो 2022 के इस दिन को इंटरनेशनल लेवल के ऊपर कौन सी थीम के ऊपर सेलिब्रेट किया गया? Cooperatives build a better world, right. अभी कोऑपरेटिव्स क्या होती है? कोऑपरेटिव्स ऐसी संस्था होती है कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे गांव के अंदर एक फार्मर्स है, बहुत सारे फार्मर्स मिलके उन्होंने एक संस्था बनाई। अभी फार्मर्स का कॉमन गोल क्या होता है कि फार्मिंग करना, सभी फार्मर्स का कॉमन गोल एक ही होता है, फार्मिंग करना। तो यहाँ पे बहुत सारे फार्मर्स ने एक साथ मिलके एक संस्था बनाई, जहाँ पे बहुत सारे फार्मर्स ने कुछ कुछ अमाउंट तक पैसा वहाँ पे उस संस्था के अंदर डिपॉजिट किया, राइट। अभी उसमें से ही कोई फार्मर को फ्यूचर के अंदर अपनी फार्मिंग एक्टिविटी के लिए कुछ पैसे की ज़रूरत पड़ी तो वो फार्मर को बैंक में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वो जिस कोऑपरेटिव संस्था के अंदर उसने पैसा डिपॉजिट करके रखा है उस कोऑपरेटिव संस्था के अंदर से वो पैसा बैंक के कंपैरिजन में बहुत ही कम रेट ऑफ इंटरेस्ट के ऊपर वो पैसा ले लेगा और अपनी जो फार्मिंग एक्टिविटी जो उसने टारगेट रखा है उसको कैरी आउट कर लेगा, राइट। तो यहाँ पे ऐसा नहीं है कि फ्रेंड्स के वो पर्टिकुलर फार्मर ने जब कोऑपरेटिव संस्था बनाई थी तब उसने अगर पाँच लाख रुपया डिपॉजिट किया है तो अ, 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 अभी उसको दस लाख रुपये की लोन चाहिए तो उसको नहीं मिलेगी। कोऑपरेटिव्स का मैकेनिज्म क्या होता है कि फॉर एग्जांपल बहुत सारे फार्मर्स ने मिलके एक, अगर हम मैं टोटल निकालूं तो एक करोड़ रुपया ये कोऑपरेटिव संस्था के अंदर एक रु-, एक करोड़ रुपया डिपॉजिट हो गया है बहुत सारे फार्मर्स ने मिलके। मतलब फॉर एग्जांपल मैंने एक एग्जांपल ले लेते हैं कि दस फार्मर्स ने मिलके एक करोड़ रुपया ये कोऑपरेटिव संस्था के अंदर डिपॉजिट किए हैं। तो यहाँ पे एक करोड़ को अगर मैं टेन पार्ट में डिवाइड करूँ तो दस लाख हो गया। तो हर एक फार्मर दस लाख रुपए ले, की लोन लेने के लिए एलिजिबल है। यहाँ पे ऐसा नहीं होता कि एक फार्मर ने पाँच लाख रुपया डिपॉजिट किया तो उसको पाँच लाख रुपए तक की लोन मिलेगी, ऐसा नहीं होता। जितना पैसा कोऑपरेटिव संस्था के पास पड़ा होता है वो उस जो, जो भी लोगों ने उस कोऑपरेटिव के अंदर पैसा डिपॉजिट किया होता है वो उसके मेंबर बन जाते हैं और ये जो पैसा है वो सभी मेंबर्स में इक्वली बढ़ता है, राइट। तो ये कोऑपरेटिव का मेन फंडा होता है, ओके।
अगर मैं इंडिया की जानी मानी कोऑपरेटिव संस्था की अगर मैं बात करूँ तो Amul, Anand milk union limited, IFFCO, Indian farmer fertiliser cooperative limited, Krishak Bharati cooperative limited, national agriculture cooperative marketing federation of India limited, NAFED. NAFED एक ऐसी संस्था है, एक ऐसी कोऑपरेटिव संस्था है कि जो किसानों के द्वारा जितनी भी चीज़ें प्रोड्यूस की जाती है ना, उसका मार्केटिंग का काम ये करती है। ये गवर्नमेंट ओरिएंटेड कोऑपरेटिव संस्था है नफेड, राइट। तो मेनली जो कोऑपरेटिव संस्था है उसका काम एक तो क्रेडिट देना होता है और उसका काम एक मार्केटिंग करना। जो अपने अपने सेम ग्रुप के जो लोग होते हैं उनके द्वारा जो चीज़ें बनाई जाती है उनको मार्केटिंग करना, उन एक नेटवर्क क्रिएट करना भी कोऑपरेटिव संस्था का मेन काम होता है, राइट। अगर मैं इंडिया के द्वारा बात करूँ कि एक इनिशिएटिव लिया गया था, एक मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन भी बनाया गया है इंडिया के अंदर 2021 के अंदर, और उसके हेड कौन है, उसके मिनिस्टर कौन है, अमित शाह, जो होम मिनिस्टर भी है, राइट। अगर मैं कोऑपरेटिव बैंक्स की अगर मैं बात करूँ तो उनकी जो स्ट्रक्चर होता है आ, उसकी बात करूँ तो कोऑपरेटिव बैंक्स नॉर्मली दो टाइप के होते हैं। कोऑपरेटिव बैंक्स नॉर्मली दो टाइप के होते हैं, एक तो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स और एक rural cooperative banks, right. Urban cooperative banks और रूरल कोऑपरेटिव बैंक्स। और रूरल कोऑपरेटिव बैंक में भी district cooperative bank, state level cooperative bank और primary agriculture credit society PACS. यहाँ पे पैक्स जो होते हैं, प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटी जो होती है वो विलेज लेवल के ऊपर काम करती है। मतलब जो फार्मर या तो फिर कोई भी विलेजर वो डायरेक्टली किसके कनेक्ट में आएगा, पैक्स के कनेक्ट में आएगा। बहुत सारी पैक्स का रेगुलेशन कौन करती है, डिस्ट्रिक्ट कोऑपरेटिव बैंक, और बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट का रेगुलेशन कौन करती है, स्टेट कोऑपरेटिव बैंक, राइट। तो ये प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटी की अगर मैं बात करूँ तो अभी रिसेंट न्यूज़ के अंदर हमने प्रीवियस वीडियोस में भी बात की थी कि अभी गवर्नमेंट ने एक इनिशिएटिव लिया है कि सभी देश के अंदर जितने भी प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटी है, पैक्स है, उनको अभी डिजिटाइज किया जाएगा। मतलब अभी तक वो जो पुराने ज़माने में जो फॉर एग्जांपल एक फार्मर 10 लाख रुपए की लोन लिए लेके गया है तो यहाँ पे एक बुक में लिखा जाता है कि ये फार्मर के द्वारा 10 लाख रुपए की लोन ली गई है पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम के टाइम पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम के लिए इतने रेट ऑफ इंटरेस्ट के ऊपर, राइट। लेकिन अभी ये सभी चीज़ों को एक डिजिटाइज करने की बात आ, कर रही है गवर्नमेंट ने प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटी को, राइट। तो यहाँ पे अगर मैं कोऑपरेटिव बैंक्स के एक स्ट्रक्चर की बात करूँ तो दो टाइप के कोऑपरेटिव बैंक्स होते हैं, urban cooperative banks, rural cooperative bank. Rural cooperative bank के अंदर district cooperative bank, state cooperative bank, और जो विलेज लेवल के ऊपर कौन होता है, प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटी, जो अभी रिसेंट न्यूज़ के अंदर थी, जो हमने लास्ट लेक्चर के अंदर डिस्कस किया था, राइट, पैक्स के बारे में, ओके। तो आई थिंक आपको इस न्यूज़ के अंदर समझ में आया होगा। International day of the cooperatives बहुत ही इंपॉर्टेंट डे है, और ख़ास करके क्योंकि उसकी अभी हंड्रेड एनिवर्सरी है इसलिए, ओके।
हमारा नेक्स्ट टॉपिक है फ्रेंड्स कि ease of doing business ranking अभी लॉन्च किया गया है ministry of commerce and industry के द्वारा। Ministry of commerce and industry के द्वारा ease of doing business ranking यहाँ पे लॉन्च किया गया है, which is based on the business reform action plan report 2020। अभी मैं ये रैंकिंग के बारे में बात करूँ तो ये ranking commerce and industry ministry के द्वारा क्यों लॉन्च, लॉन्च किया जाता है? To boost the investor confidence, foster a business friendly climate and augment the ease of doing business across the country by introducing an element of the healthy competition through a system of the assessing the states based on their performance in the business reform action plan. ये बिजनेस रिफॉर्म एक्शन प्लान क्या है फ्रेंड्स? तो बिजनेस रिफॉर्म एक्शन प्लान 2020 की अगर मैं बात करूँ तो ये प्लान के अंदर टोटल 301 रिफॉर्म पॉइंट्स हैं that cover the 15 business regulatory areas like the access to the information, single window system, labor, environment, sectoral reforms and other reforms spanning the life cycle of the typical business, right? तो एक पर्टिकुलर बिजनेस को इम्प्रूव करने के लिए कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा अपने स्टेट के अंदर, अपने एरिया के अंदर लोग ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्ट करें, तो इसके लिए पर्टिकुलर स्टेट को कौन-कौन से रिफॉर्म करने पड़ेंगे अपने रूल्स के अंदर, ये 301 रिफॉर्म पॉइंट्स यहाँ पे इस बिजनेस रिफॉर्म एक्शन प्लान 2020 के अंदर बताए गए हैं, राइट। तो अगर ये 301 reform points particular state government अच्छी तरीके से इम्प्लीमेंट करवाती है तो सबसे ज़्यादा इन्वेस्ट, अ, इन्वेस्टमेंट कैरी आउट करवाएगी अपने स्टेट के अंदर, राइट। तो बिजनेस रिफॉर्म एक्शन प्लान कौन से स्टेट ने अच्छी तरीके से इम्प्लीमेंट करवाया है उसके बारे में ये रैंकिंग बताता है, राइट, जो ministry of commerce and industry launch करती है हर साल, ओके। तो यहाँ पे स्टेट्स को उनके परफॉर्मेंस के जरिए टोटल चार कैटेगरी के अंदर डिवाइड किया जाता है। कौन कौन से चार कैटेगरी के अंदर, उसके बारे में बात करते हैं। तो जो स्टेट्स ने अच्छा परफॉर्म कर किया होता है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को प्रमोट करने के लिए, वो टॉप अचीवर कैटेगरी के अंदर आते हैं। टोटल सेवन स्टेट्स है टॉप अचीवर कैटेगरी के अंदर, आंध्र प्रदेश, गुजरात, हरियाणा, कर्नाटका, पंजाब, तेलंगाना, तमिलनाडु, जो टॉप अचीवर कैटेगरी के अंदर है, राइट। मॉडरेट परफॉर्मेंस किया है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को प्रमोट करने के लिए, वो अचीवर कैटेगरी के अंदर आते हैं। Himachal Pradesh, Uttar Pradesh, Odisha and Madhya Pradesh are the other states category as a achiever. Emerging business ecosystem जो लोअर से मॉडरेट लेवल तक का उन्होंने परफॉर्मेंस किया होता है, तो सिक्स स्टेट्स हैं मणिपुर, मेघालय, नागालैंड, त्रिपुरा, पुडुचेरी एंड जम्मू एंड कश्मीर, जो इमर्जिंग बिजनेस इकोसिस्टम में आते हैं। और एस्पायर के अंदर कि जिन्होंने बहुत ही कम स्टेप्स लिए हैं अपने स्टेट के अंदर इन्वेस्टमेंट को प्रमोट करने के लिए, गोवा, आसाम, केरला, राजस्थान, झारखंड, छत्तीसगढ़ एंड बंगाल।
were categorise as a aspires, right. तो ये चार कैटेगरी के अंदर यहाँ पे स्टेट्स को डिवाइड किया गया, उनको रैंकिंग प्रोवाइड किया गया है। और ये रैंकिंग प्रोवाइड करने का मेन मुद्दा ये है कि एक कंपटीशन, एक कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट क्रिएट किया जाए कि अलग अलग स्टेट्स एक से बेहतर एक पॉलिसीज़ लॉन्च करे अपने स्टेट के अंदर इन्वेस्टमेंट को बढ़ाने के लिए, राइट। तो ये सब, ये रैंकिंग कौन से प्लान के अकॉर्डिंग यहाँ पे ministry of commerce and industry देती है, तो business reform action plan, right. तो बिजनेस रिफॉर्म एक्शन प्लान 2020 को अभी फॉलो किया जाता है। Actually business reform action plan 2015 के अंदर लॉन्च किया गया था, right. For the ease of doing business index is based on the business reform action plan, right. तो ministry of commerce and industry के अंदर में कौन सी संस्था ने ये रैंकिंग प्रोवाइड किया है, तो अगर मैं उसकी बात करूँ तो department of the promotion of the industry and internal trade. अगर मैं ministry of commerce and industry की बात करूँ तो उसके अंदर में एक डिपार्टमेंट है, department of the promotion of the industry and internal trade के द्वारा ये रैंकिंग प्रोवाइड किया गया है। और एक किसके बेसिस के ऊपर उसने लॉन्च किया, बिजनेस रिफॉर्म एक्शन प्लान 2020 को कौन से स्टेट्स ने, कौन से यूनिट ने किस तरीके से फॉलो किया है, उसके बेसिस के ऊपर उसने ये रैंकिंग लॉन्च किया है, राइट। हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है friends, India's largest floating solar power project. अभी रिसेंटली इंडिया का largest floating solar power project operational हो गया है, उसके बारे में न्यूज़ आई है। Recently the final 20 megawatt of the 100 megawatt Ramagundam floating solar power project commercial operation date was recently announced. With this, the 100 megawatt of the Ramagundam floating solar power project in the Telangana is declared operational from the 1st July 2022. देखो फ्रेंड्स, एक्चुअली ये प्रोजेक्ट लॉन्च हुए हुए बहुत टाइम हो गया है। एक्चुअली ये प्रोजेक्ट है 100 मेगावाट का। 100 megawatt Ramagundam floating solar power project जो इंडिया का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर पावर प्रोजेक्ट है, जो कहाँ पे बन-, बनने के लिए जा रहा है, तेलंगाना के अंदर, राइट। और उसमें से जो फाइनल जो 20 मेगावाट का कंस्ट्रक्शन बाकी था वो कंप्लीट हो गया है और वो अभी ऑपरेशनल होने वाला है फर्स्ट जुलाई 2022 से, राइट। तो it is the largest project of its kind in the India. अभी तक का इंडिया का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर पावर प्रोजेक्ट सोलर पैनल्स होगी ना वो फ्लोटिंग होगी, राइट।
मतलब यहाँ पे जो
आपने रूफटॉप सोलर पावर प्रोजेक्ट देखा है, राइट, लेकिन यहाँ पे फ्लोटिंग है। यहाँ पे फ्लोटिंग सोलर पावर प्रोजेक्ट के लिए जो, अ, बेस चाहिए वो एकदम स्टेबल चाहिए। तो नॉर्मली है ना, रिजर्वर्स के ऊपर, पॉन्ड्स के ऊपर, लेक्स के ऊपर फ्लोटिंग सोलर पावर प्रोजेक्ट तैयार किए जाते हैं, रिवर्स के ऊपर नहीं किए जाते क्योंकि रिवर कंटिन्यूसली फ्लो करती है, राइट। तो जो स्टेबल पानी जहाँ पे होता है वहाँ पे वो आप floating solar power project, अ, एस्टेब्लिश कर सकते हो। तो इंडिया का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर पावर प्रोजेक्ट जो 100 मेगावाट का है, उस प्रोजेक्ट का नाम क्या है, Ramagundam floating solar power project, जो कहाँ पे एस्टेब्लिश हुआ है, तेलंगाना के अंदर। तो एक्चुअली वो ऑपरेशन हो, अ, हो गया है फर्स्ट जुलाई 2022 से, राइट।
टोटल ये पूरा प्रोजेक्ट 40 ब्लॉक के अंदर डिवाइड किया गया है और एक ब्लॉक, एक ब्लॉक की इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने की कैपेसिटी है 2.5 मेगावाट। तो अगर मैं 40 ब्लॉक की बात करूँ तो 100 मेगावाट हो जाएगा, right. Total 500 acres of the reservoir के ऊपर ये पूरा प्रोजेक्ट एस्टेब्लिश किया गया है। ओके, अगर मैं फ्लोटिंग सोलर पावर प्रोजेक्ट के बेनिफिट्स की बात करूँ तो लिमिटेड लैंड रिक्वायर्ड, कि जहाँ पे लैंड होल्डिंग कम है तो आप यहाँ पे इस टाइप के प्रोजेक्ट को कैरी आउट कर सकते हो। तो फिर ये वाटर इवोपरेशन को भी रिड्यूस करता है, क्योंकि आपको पता होगा कि अगर पानी ओपन होगा तो उसके अंदर से कंटिन्यूसली इवोपरेशन होता रहता है, उसका कंटिन्यूसली बाष्पीभवन होता रहता है, राइट। तो ये इवोपरेशन कम हो तो उसके लिए यहाँ पे हमने उसके ऊपर फ्लोटिंग सोलर पावर प्रोजेक्ट को माउंट कर लिया है, तो ये वाटर का जो इवोपरेशन है वो कम होगा, तो वाटर ज़्यादा टाइम तक वो कंजर्व रहेगा, राइट। फिर ये रिन्यूएबल एनर्जी का प्रोजेक्ट है तो सी ओ टू एमिशन भी कम कर रहा है, राइट। तो ये कुछ बेनिफिट्स हैं, ये जो प्रोजेक्ट है फ्लोटिंग सोलर पावर प्रोजेक्ट के, राइट। तो वो आपको डिस्क्रिप्टिव पॉइंट ऑफ से आपको याद रखना पड़ेगा, ओके। तो फ्रेंड्स आई थिंक आपको आज की सभी न्यूज़ के अंदर अच्छे से समझ में आया होगा। Thank you friends, bye.